सोएगा जागेगा खाएगा मोबाइल चलाएगा फिर सोजाएगा फिर कभी अगर पढ़ाई की याद आ गई तो रोएगा कि मुझसे नहीं होगा मेरा पढ़ाई मन नहीं लगता है फिर सोजाएगा फिर जागेगा फिर खाएगा फिर मोबाइल चलाएगा अरे तुमसे ज्य निकल जाएगा जब वो अपने सपने पूरे कर रहा होगा और तू सड़कों पे पैदल धक्के खाएगा और फिर हमेशा की तरह रोएगा और भाने वनाएगा कि मेरी तो किसमत ही खराब थी अरे किसको बेवकूप बना रहे हो किससे जूट बोल रहे हो ये दुनिया लोगों तुछ में इसी क्या कमी है तेरे पास ऐसा क्या नहीं है जो तुछ से नहीं होगा जो बंदा क्लास में टॉप करता है वो भी तो एक इंसान ही है उसकी भी तो दो आखे हैं लेकिन फर्क बहुत बड़ा है तुम्हारा पढ़ाई में मन नहीं लगता क्योंकि तुम पढ़ने के लिए पढ़ाई करते हो काम चलाने के लिए पढ़ाई करते हो तुम्हारे लिए पढ़ाई कर लेना ही एक मंजिल है एक सफलता है जबकि तुमको पता ही नहीं के पढ़ाई तो मंजिल नहीं बलकि मंजिल तक जाने का रास्ता है जिसका पढ़ाई में मन लगता है उसके कु पढ़ाई को मंजिल नहीं रास्ता बनाओ तब पढ़ाई में मन लगेगा और जो लोग यह बहाना बनाते हैं कि मुबाईल की वजह से पढ़ाई में मन नहीं लगता तो याद रखना तुम्हारे अकेले के पास मोबाईल नहीं है मोबाईल वो भी चलाता है जो क्लास में टॉ अरे तुम जिन्दगी में क्या कर पाओगे अगर चोटे से मोबाईल ने तुमको अपना गुलाम बना लिया तुम एक मोबाईल से जीत नहीं पा रहे और बाते करते हो बड़ी बड़ी आँखे खोल लो अभी वी वक्त है समल जाओ अभी वी वक्त है और अगर इन सब बात इस पर कोई कमेंट करना बस एक कसम खाना कि आज के बाद बस पढ़ाई करना दूसरों को दिखाने के लिए नहीं बलकि दिल से पढ़ाई करना वीडियों में यहीं पर खत्म कर रहा हूं क्योंकि जिसको बात समझ में आनी होगी उसको बात समझ में नहीं आनी होगी उसके ये दो घंटे का वीडियो भी कम पड़ जाएगा और उसे कोई फ़र नहीं पड़ेगा उमीद करता हूँ आप उन लोगों मैंसे नहीं है तो आप इने सपनों की खातिर जाग जाओ मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मा खूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज